Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे ये पिंक और ग्रीन कलर में सुंदर से छोटी छोटी बेल। बेल देखिए, कॉम्बिनेशन तो अपने आप में एक बहुत सुंदर है ही और ये स्टाइल भी बहुत सुंदर है। इस बेल को आप ऐसे लंबाई में भी डाल सकते हैं। अगर कोई आप गले सामने फ्रंट से स्वेटर शुरू करते हैं और वैसे ऐसे चौड़ाई में भी बुन सकते हैं। बहुत सुंदर लगने वाला डिज़ाइन मैंने एक बार डाल लिया है। जैसे आप बॉर्डर बनाएंगे, चार या छः सिलाइयाँ प्लेन बनाएंगे, फिर ये बेल बनाएंगे। एक बार मैंने बुन ली और अब आपको बताते हैं बुननी कैसे है। सीधी साइड से आप दूसरा कलर अटैच करेंगे और उल्टे फंदे की तरह बुनेंगे। अब ये ग्रीन कलर है, ऊपर से ओवरलैप करते हुए इस कलर को लाएंगे और बेसिक जो पिंक है अब इसको लेंगे। लेफ़्ट हैंड से, लेफ़्ट अंगूठे से इसको दबाते जाएंगे। हल्का सा दबाने से मतलब ये है कि आप उस धागे को रोक लेंगे और राइट हैंड के एक एक बार एक एक धागे को ओवरलैप करते हुए आप जोन सा भी कलर यूज़ कर रहे हो ऐसे ऊपर से लाते हुए इसको बुनेंगे। बहुत सुंदर ये बेल बनती है। आप कलर कॉम्बिनेशन अपने पसंद का भी कर सकते हैं। यह देखिए, पिंक कलर ऊपर किया, उसको लेफ्ट हैंड के अंगूठे से हल्का सा नीचे करेंगे। ये देखिए दिखाई देने लग गया ना, बेल शुरू हो गई है। अब ग्रीन कलर से नीचे एक बार इसलिए बुन ली कि आप नीचे से देखते रहेंगे साथ साथ और ऊपर समझते रहेंगे। बहुत सुंदर और उभरा हुआ डिज़ाइन है। देखिए ऐसे मोटा मोटा डिज़ाइन आएगा कि कितना प्यारा डाला हुआ है और दो ही सिलाइयों में आपका यह बुन जाएगा। यह लीजिए आपकी एक सिलाई, सीधी साइड से आपने उल्टे फंदे की तरह इसको बुना, एक एक धागे को ओवरलैप करते हुए ऊपर से निकालते हुए आ गए हम सीधी साइड, सॉरी उल्टी साइड आ गए, लेकिन बुनेंगे हम इसको सीधे फंदे की तरह। अब ये ग्रीन कलर है, ठीक है, थोड़ा धागे को लूज कीजिए और ग्रीन को ग्रीन कलर से बुनिए, पिंक को पिंक कलर से, ऐसे ही धागे को पलटाते हुए देखिए ऐसे थोड़ा धागा लूज रखिएगा तभी वो पत्ती सी बनेंगी। इस तरीके से ग्रीन को ग्रीन और पिंक को पिंक कलर से बुनते हुए इसके ऊपर से करते हुए ऐसे बुनते जाएंगे। बस सीधी साइड से आप उल्टे फंदों की तरह बुनेंगे और उल्टी साइड से सीधे फंदों की तरह बुनेंगे, तभी तो यह Bail Design प्लेन बुनाई के ऊपर उठ के आएगा।
बहुत सुंदर और आसान डिज़ाइन बिगिनर्स के लिए बड़ा अच्छा। और यह कॉम्बिनेशन बेबी के लिए आप कैसा भी बेबी सेट बनाएं, बेबी स्वेटर और कार्डिगन, फ्रंट ओपन स्वेटर बनाएं, बहुत सुंदर लगने वाला डिज़ाइन है। यह देखिए दोनों बेल आपको एक जैसी दिखाई दे रही हैं। एक बार फिर से करना क्या है, फिर वही प्लेन फंदों की बुनाई करनी है। जो भी आप नीचे कलर लगाएंगे उसको ऐसे अब सीधा ही बुनना है। सीधी सिलाई सीधी, उल्टी सिलाई उल्टी। यहाँ पर मैंने चार सिलाइयों का गैप किया है। आप अपने पसंद से जितनी मर्जी सिलाइयों का गैप कर सकते हैं। छः से आठ सिलाई भी ठीक लगती हैं, बाकी ऊन पे डिपेंड है आपकी ऊन कितनी मोटी या पतली है। उम्मीद है आपको यह डिज़ाइन पसंद आया हो। लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल पे बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन और स्वेटर कैप हैं, उन्हें एंजॉय कीजिए। Thank you.